मैं इसको ऐसा गाढ़ा ही रख रही हूँ। अगर आपको ग्रेवी पसंद है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसको उबाल लीजिएगा। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका cartdue kitchen में। मेरा नाम है मनीषा। आज हम बनाने जा रहे हैं सोया चंक करी। इसे ना तो हम मैरिनेट करेंगे और ना ही इसे हम घंटों तक भिगो के रखेंगे। अगर घर में कोई सब्जी ना हो बनाने के लिए और टाइम भी कम हो तो इसे आप बहुत ही जल्दी बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। लेकिन रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो अब चलिए टाइम ना वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं सोया चंक करी बनाना। इसको बनाने के लिए मैंने कढ़ाई को गैस पे रख लिया है। अब मैं इसमें डालूंगी दो टेबल स्पून ऑयल। ऑयल को गर्म होने देते हैं, उसके बाद हम आगे का प्रोसेस करेंगे। तेल गर्म हो गया है, अब हम इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून जीरा। जीरे को थोड़ा सा चलाएंगे। अब हम इसमें मिलाएंगे कुछ खड़े मसाले। दो लाल मिर्ची ली है मैंने साबुत, दो तेज पत्ते, एक टुकड़ा दालचीनी का, चार पांच लौंग और चार पांच काली मिर्ची। इन सबको हम थोड़ा सा चलाते हुए भूनेंगे। अब इसमें मैं डालूंगी एक बारीक कटी हुई हरी मिर्ची। इसको भी थोड़ा सा भुनेंगे। हरी मिर्ची थोड़ी थोड़ी भुन गई है। अब इसमें मैं डालूंगी तीन प्याज का पेस्ट। प्याज को मैंने मिक्सी में चलाकर पेस्ट बना लिया है। आप चाहें तो इसे कद्दूकस भी कर सकते हैं। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे थोड़ा सा गोल्डन होने तक हम भुनेंगे। अभी ये थोड़ा थोड़ा गोल्डन हुआ है। इसमें मैं मिला रही हूँ दो चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट। इसको भी इसी के साथ हम मिक्स करेंगे और अब इनको भुनने देंगे। प्याज अच्छे से गोल्डन हो गया है। अब मैं इसमें मिलाऊंगी थोड़ा सा नमक, लाल मिर्ची स्वादानुसार, हल्दी वन फोर टीस्पून, गरम मसाला हम डालेंगे वन टीस्पून और साथ में इसमें डालेंगे दो टीस्पून दरदरा पिसा हुआ धनिया। इन सभी मसालों को अच्छे से प्याज के साथ मिक्स करेंगे। मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब हम इनको थोड़ा सा भुनने देंगे। ये मसाला अच्छे से भुन गया है। अब मैं इसमें डालूंगी टमाटर की प्यूरी। ये मैंने तीन टमाटर लिए हैं और इसको मिक्सी में चला लिया है। टमाटर को भी मसालों के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। टमाटर अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसको थोड़ी देर के लिए भुनने के लिए छोड़ेंगे। ये टमाटर अच्छे से भुन गया है। याद रखिएगा, जब हम मसाला बनाते हैं तो हमें मसाले को हर थोड़ी थोड़ी देर में बीच बीच में चलाना होता है। अब मैं इसमें मिलाऊंगी दही। ये मैंने आधी कटोरी दही लिया है।
इसको भी हम मसाले के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। दही अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसको लगातार चलाते हुए थोड़ी देर भुनेंगे। इसको चलाते हुए मुझे लगभग दो मिनट हो गए हैं। अब मैं इसमें डालूंगी 100 ग्राम सोया चंक। इसको मैंने एक बार पानी से धो लिया है। सोया चंक्स को हम मसालों के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब मैं इसमें मिलाऊंगी पानी। पानी मैंने इसमें मिला दिया है। मैंने इसमें एक कप पानी मिलाया है। अब मैं इसको ढक के रख दूंगी लगभग पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पे। लगभग पाँच सात मिनट हो गए हैं। हम सब्जी को चेक कर लेते हैं। ये देखिए, इसमें अच्छे से स्पंज आ गया है, मतलब ये पक गई है। ये मसाला भी अच्छे से पक गया है और सोया चंक और मसाला आपस में अच्छे से रस गए हैं। अब मैं इसमें डालूंगी दो टीस्पून कसूरी मेथी। इससे सब्जी में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है और खुशबू भी बहुत अच्छी आती है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैं इसको ऐसा गाढ़ा ही रख रही हूँ। अगर आपको ग्रेवी पसंद है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसको उबाल लीजिएगा। गैस को बंद कर देंगे और इसको बॉल में निकाल लेंगे। इसको मैंने बॉल में निकाल लिया है। आप इसे पूड़ी या रोटी के साथ खाइए, ये आपको बहुत ही टेस्टी लगेगी। आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर पास वाले बेल आइकन को दबाकर ऑल क्लिक करें। तो चलिए अब मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसी ही एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.